हेलो फ्रेंड्स, Printer Repairing सीखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।
हेलो फ्रेंड्स, तो हमारे यूट्यूब चैनल में आपको फिर से आपको स्वागत है। तो देखिए, जो हमारे अभी प्रिंटर्स आए हैं उस प्रिंटर्स में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और ये एप्सन कंपनी के एल सीरीज के जितने भी प्रिंटर्स हैं उन सभी में सेम ही प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। तो एल सीरीज के जो भी आपको प्रिंटर्स आप देख रहे हैं, चाहे वो आपको एल इकतीस दस हो, इकतीस पंद्रह हो, इकतीस पचास हो, इकतीस साठ हो या एल बत्तीस सौ सीरीज का हो, एल तीन सौ अस्सी हो, तीन सौ बीस हो, सभी सीरीजों में सेम ही हेड लगा होता है और उसमें जो प्रॉब्लम्स भी हेड से रिलेटेड होते हैं सेम ही होते हैं। आप एल सीरीज के जितने भी प्रिंटर्स हैं उन सभी में हेड सेम होते हैं, इसलिए हेड को रिप्लेस करना आसान है कि यदि आपके पास एल इकतीस दस अगर पुराना पड़ा हुआ है तो बत्तीस सौ सीरीज में भी लगा सकते हैं, बत्तीस सौ पुराना पड़ा हुआ है तो आप एल सीरीज में इकतीस सौ में भी लगा सकते हैं। इस तरह से ईजी वे में आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हेड से रिलेटेड फॉल्ट्स क्या आता है। तो देखिए, ये प्रिंटर हमारा बिल्कुल ओके है, तो हम इसे सेल्फ टेस्ट या सिस्टम से कमांड देते हैं। तो कमांड देने के दौरान क्या प्रिंटिंग हो रही है उसे हमें देखना होगा सबसे पहले। तो देखिए, हमने फोटोकॉपी के लिए अभी कमांड दे दिए हैं, तो इनिशियलाइजेशन मूवमेंट स्टार्ट हो गया है और प्रिंट भी आउट होना शुरू हो गया, प्रिंटिंग मूवमेंट स्टार्ट है। तो देखिए, प्रिंटिंग भी हुआ है, लेकिन आप प्रिंटिंग अगर देख रहे होंगे तो क्या हो रहा है, टोटल जितने भी करेक्टर्स हैं सभी पर हॉरिजॉन्टल लाइन आ रहे हैं, माने कटे हुए करेक्टर हो रहे हैं जी, प्रॉपर नहीं हो रहा है, माने प्रिंटिंग में लाइनिंग आ रही है। अगर ऐसा कभी भी प्रॉब्लम्स आपके प्रिंटर्स में क्रिएट होते हैं तो आप क्या कीजिएगा, क्योंकि आपको प्रिंटिंग क्वालिटी चाहिए तो प्रिंटिंग क्वालिटी के लिए आपको क्या करना होगा, फिर प्रिंटर को ओके करना होगा। तो आप किसी न किसी टेक्नीशियन के पास जाइएगा या किसी प्रिंटर इंजीनियर के पास जाइएगा और इंजीनियर साहब के पास जब जैसे ही आप जाते हैं तो आपको सबसे पहले वो बताते हैं कि आपका हेड खराब हो गया है, हेड को रिप्लेस करना होगा। तो सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर आ जाती है हेड का। तो हेड यदि जैसे ही हमारा प्रॉब्लम से ये पता चलता है कि हेड रिप्लेस करना होगा, इट मीन्स ये समझना होगा आपको कि हेड रिप्लेस करने के मतलब है कि आपको प्रिंटर में कम से कम तीन से चार हजार रुपये के खर्चा है। तो खर्चा तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब एक आम यूजर सोचता है कि यार चार आठ हज़ार का प्रिंटर है, दस हज़ार का प्रिंटर है, चार हज़ार का हेड ही मैं रिप्लेस कराऊं, फिर ऐसा होगा तो फिर आपको हेड। तो देखिए, मैं एक जुगाड़ टेक्नोलॉजी बता रहा हूँ कि आपके प्रिंटर में अगर ऐसा लाइनिंग प्रिंटिंग हो रही है, अगर हेड में प्रॉब्लम भी है, इनिशियलाइजेशन मूवमेंट हो रहा है, तो आप घर बैठे भी हेड को रिपेयर कर सकते हैं। चाहे वो कितना भी पुराना से पुराना हेड हो तो आप उसे रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप इसके प्रिंटिंग क्वालिटी अभी देख लीजिए कि क्या आ रहे हैं, इस प्रिंटिंग क्वालिटीज को आप देख लीजिए, और मैं जब हेड को क्लीन करूंगा तो आपको क्वालिटी फिर दिखाऊंगा, ठीक है। तो इसे प्रिंटर को आप समझना है कि प्रिंटर को ओपन कैसे करते हैं। तो देखिए ये जो हमारा एल सीरीज का प्रिंटर है, इसे हमें देखना है। सबसे पहले यहाँ पर मॉडल नंबर लिखा हुआ होगा, यहाँ पर देख लीजिए मॉडल नंबर ऑलरेडी लिखा हुआ होगा कि किस सीरीज का ये प्रिंटर है। तो देखिए हम प्रिंटर को अब ओपन करने जा रहे हैं एक स्टेप बाय स्टेप। तो कैसे ओपन करना है, सबसे पहले इस प्रिंटर्स के जो टॉप कवर लगा हुआ है, जो देख रहे हैं टॉप कवर, इस टॉप कवर के पास में दो स्क्रू लगे होते हैं। एक स्क्रू यहाँ पर होते हैं, यहाँ पर जहाँ पर मेरा फिंगर जा रहा है, और दूसरा स्क्रू इस साइड में होते हैं। तो दोनों साइड में स्क्रू लगे होते हैं, लेकिन इस समय हमने इसे स्क्रू को ओपन कर रखा है। तो जैसे ही दोनों स्क्रू को आप साइड के स्क्रू को ओपन कर लीजिएगा तो आपको ये कवर है, ये कवर इजी वे में देखिए ओपन हो जाएगा। जैसे ही ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको स्कैनर केबल, फ्रंट केबल, ये सारे केबल को स्टेप बाय स्टेप आपको ओपन करना होगा। तो देखिए हम ओपन कर रहे हैं आराम से, और ये तीनों केबल ओपन करने के बाद ये स्कैनिंग यूनिट हमारा बाहर आ जाएगा। ये जो देख रहे हैं, ये स्कैनिंग यूनिट को हमने क्या किया, बाहर कर लिया। जो आप देख रहे हैं ये स्कैनिंग यूनिट को हमने बाहर कर लिया, ये सामने देख रहे हैं। अब इस स्कैनिंग यूनिट को बिल्कुल ही सुरक्षित जगह पर इसे रख देते हैं ताकि ये स्कैनर हमारा खराब नहीं होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा हेड यूनिट है। अब आपको मैं एक चीज़ और मैं बताने चा, जाना चाह रहा हूँ कि देखिए इस प्रिंटर में एप्सन कंपनी के जो प्रिंटर्स होते हैं, इसमें ये जो कार्टेज हेड होम असेंबली होता है, उस असेंबली के साथ ही हमारा हेड लगा होता है। जो असेंबली देख रहे हैं, इस असेंबली के साथ में ही क्या होता है, हमारा हेड लगा होता है। लेकिन एचपी और कैनन कंपनी के जो प्रिंटर्स देखेंगे उसमें कार्टेज के साथ में हेड लगा होता है। तो दोनों में अंतर होता है। एक हमारा कार्टेज हेड होम असेंबली के साथ हेड लगा होता है, वो हमारा होता है एप्सन कंपनी जो सामने देख रहे हैं। अब देखिए इसमें कैसे ओपन करना है, और इसमें जो हमारे प्रॉब्लम्स जो अभी क्रिएट हो रहे थे वो आपको हो रहे थे ब्लैक कार्टेज से। हमने फोटोकॉपी भी लेकर दिखाया आपको, तो सारे कैरेक्टर क्या हो रहे थे, लाइनिंग आ रही थी। टोटल कैरेक्टर्स के ऊपर क्या हो रही थी, लाइनिंग आ रही थी। तो अब देखिए उस लाइनिंग को कैसे हम दूर करते हैं चुटकियों में, माने कम समय में आप घर बैठे भी आप इसे रिपेयर कर सकते हैं और इजी वे में। अब आपको हेड का टेंशन नहीं होगा कि हेड रिप्लेस करना ही हमें जरूरत है, बिना हेड रिप्लेस किए भी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, हैं। अब देखिए हम इसे ओपन करने जा रहे हैं। अब उसे ओपन करने के लिए यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, चार यहाँ पर कार्टेज लगे हुए थे। तो चार में कौन कौन से होते हैं वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। C M Y, cyan, magenta और येलो, ये तीन कार्टेज आपको कलर के लिए होते हैं और एक कार्टेज आपके ब्लैक के लिए होते हैं, जो आप ब्लैक कलर भी आप यहाँ पर देख रहे हैं। साथ में आप इस लॉक को इसे अनलॉक कर लीजिए पहले, और इस लॉक को आप इसे लॉक से अनलॉक कर लेते हैं यहाँ से।
और इसे हम आराम से इसे बाहर निकाल लेते हैं। अब देखिए इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर समझना होगा कि इसमें जो हमारा हेड लगा होता है ये कार्टेज हेड असेंबली के साथ, देखिए ये विदाउट हेड वाले कार्टेज है। ये जो कार्टेज आप देख रहे हैं विदाउट हेड, इसमें कोई हेड नहीं लगा होता है। हेड अब इसके जस्ट नीचे लगा होता है। अब उस हेड को निकालने के लिए, बाहर निकालने के लिए सबसे पहले आपको ये जो व्हाइट कलर के लॉक देख रहे हैं, इस लॉक को दोनों साइड के लॉक को प्रेस करना होगा। अब इसमें लॉक को कैसे प्रेस करना होगा, तो इसके लिए आपके पास या तो चिमटी हो या एलाइनर आपके पास होनी चाहिए। उस एलाइनर की मदद से इस लॉक को साइड से इसे प्रेस करेंगे और इसे भी इस साइड से प्रेस करने लेंगे। अब देखिए ये लॉक हमारा ओपन हो गया है ये असेंबली के साथ। और जैसे ही इस लॉक को आप ओपन किए हैं तो देखिए यहाँ पर कितने स्क्रू लगे हुए हैं, वन टू थ्री, तो तीन स्क्रू लगे हुए हैं। तीनों स्क्रू को आपको ओपन करना होगा। ओपन करते ही हमारा हेड बाहर आ जाएगा। और अब इसके बाद में इस असेंबली से हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। जी देखिए ये हमारा बाहर हो गया और यहाँ पर हेड कनेक्टर लगे हुए हैं, इस कनेक्टर से भी इसे बाहर निकाल लेते हैं। इस पूरे असेंबली जो देख रहे हैं, इस पूरे असेंबली को ही हम बोलते हैं हेड। जो आप सामने देख रहे हैं इसे क्या बोलते हैं, हेड। अब इस हेड को हम क्या करने जा रहे हैं, क्लीन करने जा रहे हैं। तो कैसे क्लीन करना है वो भी हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से इसे हम क्लीन करते हैं। तो देखिए आप एक स्टेप बाय स्टेप देखते जाइए। अब हमारे पास टिश्यू पेपर भी होनी चाहिए, तो हम थोड़ी सी टिश्यू पेपर की भी व्यवस्था कर लेते हैं। और इसे क्लीन करने के लिए हम सादे पानी की भी ज़रूरत होगी, उससे हम क्लीन कर लेंगे जी। तो कैसे क्लीन करना है वो भी हमें देखना होगा अभी, तो आपको इसके लिए थोड़ा सा वेट करना होगा और मैं इसे क्लीन करना शुरू करता हूँ। तो देखिए अब टिश्यू पेपर आपके पास है क्लीन करने के लिए सबसे पहले टिश्यू पेपर भी होनी चाहिए, जो हमने टिश्यू पेपर लेकर भी आ गया है। और साथ में आपके पास अलग-अलग इंजेक्शन होनी चाहिए जी। अगर हम चारों हेड के चारों कलर को क्लीन कर रहे हैं, चारों पॉइंट के लिए अलग-अलग हमें इंजेक्शन भी होनी चाहिए। अगर इंजेक्शन नहीं है तो आपको फिर कलर मिक्सिंग का भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, या ना प्रॉब्लम हो उसके लिए हमें पहले सिरिंज को क्लीन करना होगा। जैसे आपके पास ये सिरिंज आपके पास होनी चाहिए जी, इस तरह से देख रहे हैं, मैंने आपको सिरिंज आपको सामने दिखा रहा हूँ। साथ में इसके आगे एक रबर का पॉइंट भी लगा देना है, ताकि ये जो हमारा कार्ट्रिज का जो पॉइंट है हेड के साथ जो जुड़ा हुआ है, इस पॉइंट के साथ वो जाके कनेक्ट हो। अब इसमें क्या करना है आपको ये भी ध्यान रखना है कि सबसे पहले हमने सादा पानी लिया है और इस सिरिंज से में पहले पानी को हम भर लेते हैं। देखिए हमने इसे लिया और इसमें हमने पानी को भर लिया है। देखिए ये इसमें पॉइंट में पानी आ गया। अब देखिए इसके बाद में हमें क्या करना है, अब यहाँ पर जो हेड है उस हेड को ध्यान में रखते हुए अब जो हमारे कनेक्टर होता है, हेड केबल जहाँ पर लगाया जाता है, इस केबल को हमें ध्यान रखना है, कनेक्टर को, इसमें पानी नहीं जाना चाहिए या जो भी हम केमिकल यूज कर रहे हैं उस केमिकल को इसमें नहीं इसमें जाना चाहिए। तो इसको बिल्कुल इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से, ताकि वो उसके अंदर न जाए। अब हम इस पॉइंट को लिए और इस पॉइंट को हमने इस पॉइंट, इस के पॉइंट के ऊपर हमने कनेक्ट कर दिया जी, क्योंकि हमें ब्लैक वाले साफ करना है तो ब्लैक वाले पॉइंट के ऊपर हमने क्या किया, कनेक्ट कर दिया है। देखिए हमने कनेक्ट किया है। अब आपके पास डस्टबिन भी हम सामने रख लेते हैं कि ताकि इससे जो भी इंक गिरेगा तो डस्टबिन में जाएगा जी। देखिए अब हम यहाँ से थोड़ा सा आराम से, ज़्यादा स्पीड में नहीं, आराम आराम से इसे प्रेस करेंगे। देखिए आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से इंक निकल रहा है। देखिए इस तरीके से हम इसे नोजल को अगर देखिए ये हमारा इंक प्रॉपर वे में निकलना शुरू हो गया है तो समझ जाइए कि आपका नोजल्स क्लीन हो रहा है। देखिए ये हमारा नोजल्स क्लीन हो गया है जी। तो इस तरीके से आप घर बैठे भी अपने हेड को क्लीन कर सकते हैं, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगा। आप इजी वे में देखिए मैंने कनेक्टर को भी सेफ रखा है और यहाँ पर डस्ट भी नहीं फैलने दिया और साथ में मैंने हेड को क्लीन भी कर लिया है। अब इसे हम टिश्यू पेपर के मदद से इसे क्लीन कर लेते हैं।
अब क्लीन करने के बाद अब इसे हेड को हम फिट करने जा रहे हैं, माने अपनी असेंबली में कनेक्ट करने जा रहे हैं। अब असेंबली में किस तरह से कनेक्ट करेंगे, जिस तरह से हमने इसे ओपन किया था, ये हेड हमारा क्लीन हो चुका है। क्या होता है कि आप काफ़ी दिन से, महीने, दो महीने से, चार महीने से आप उसे प्रिंटर को प्रिंट आउट नहीं ले रहे हैं प्रिंटर से, तो आपका हेड ब्लॉकेज हो जाता है, जाम हो जाता है। क्योंकि इसमें जो नोजल्स होते हैं, जिसे हेड बोलते हैं, उसमें नोजल्स होते हैं जो आपके बाल से भी बारीक बारीक इसमें होल होते हैं। होल में क्या होता है, डस्ट बैठ जाता है, जिसके कारण हमारा हेड जाम हो जाता है और हम कहते हैं कि हेड आपका खराब हो गया है, आपको हेड रिप्लेस करने की ज़रूरत है। कस्टमर भी बेचारा क्या करे, वो अपना पैसा लगा देता है, तीन हज़ार चार हज़ार लगा देते हैं, फिर वो प्रिंट आउट कुछ दिन लेना बंद कर देते हैं, फिर वही सेम प्रॉब्लम होता है। तो आपको हम कहते हैं कि आप हेड रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं होगी। जब भी आपके प्रिंट आउट में लाइनिंग की प्रॉब्लम्स आ रही है या हर करेक्टर्स कट रहे हैं, तो समझिए कि आपका हेड का प्रॉब्लम है। जो मैं जुगाड़ तरीका मैं बताया हूँ उस तरीके से आप इजी वे में आप काम कीजिए, आपको 100% आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए अब हम हेड को कैसे फिट करने जा रहे हैं, हमें ध्यान भी रखना है। और इस कनेक्टर को जो मैंने सेफ रखने के लिए मैंने बोला था, सेफ रखेंगे। अगर इस कनेक्टर में किसी कारणवश पानी का एक बूंद भी चला जाता है इस कनेक्टर में, तो समझिए कि जैसे ही इस हेड केबल को आप कनेक्ट कीजिएगा, हेड केबल जैसे ही इसमें कनेक्ट कीजिएगा और प्रिंटर को जैसे ही ऑन कीजिएगा, आपका लॉजिक बोर्ड में प्रॉब्लम क्रिएट होगा, लॉजिक बोर्ड में शॉर्टिंग होगा और कुछ यहाँ पर कंपोनेंट्स लगे होते हैं जैसे मॉसफेट है, रजिस्टर है, वो आपका खराब हो जाते हैं। तो इस समय हमें ध्यान में रखना है कि किस तरीके से इसे काम करना है। अब हम इसे कनेक्ट करने जा रहे हैं। तो इसे में सबसे पहले हमारा काम है इस केबल, हेड केबल को इस जगह पर, इस पॉइंट के ऊपर प्रॉपर वे में कनेक्टिविटी में करना। देखिए हेड केबल कनेक्टिविटी में हो गया है। अब होने के बाद अब इसमें हेड को हम नीचे बैठाने जा रहे हैं। अब यहाँ पर जैसे जो हमारा हेड बैठ गया है तो कनेक्टिविटी में, अब इसे लॉक में ऐसे नीचे बैठा देते हैं।
और अब तीनों स्क्रू को हम वन बाय वन यहाँ पर लगा देते हैं। तीनों स्क्रू को हमने कनेक्ट कर दिया है। अब कनेक्ट करने के बाद हम सबसे पहले जो लॉक हमने निकाला था यहाँ पर, जो आप देख रहे हैं, इस लॉक को इस साइड से यहाँ पर हम बैठा देते हैं और दोनों साइड के लॉक को ऐसे लगा दिया। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या लगाना है, ब्लैक कार्टेज को, जो आप ब्लैक कार्टेज देख रहे हैं। ब्लैक कार्टेज के बाद सेकंड नंबर हमारा आ, जा, आ जाता है, जो आप देख रहे हैं येलो, येलो कार्टेज को हम लगा देते हैं। इसे हमने कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद फिर इस पर स्कैनर को जो हमने केबल बात की थी, केबल को लगाना है आपको स्कैनर को। तो स्कैनर केबल को लगाने के लिए इस साइड का जो कवर होता है, इस कवर को हम ओपन कर लेंगे। और ये हमारा स्कैनर केबल है, स्कैनर केबल भी हम लगा देते हैं और इसे हम लगाए। और इसके बाद में इसे सबसे पहले इसे, और अब हम इस प्रिंटर को ऑन करने जा रहे हैं।
और सबसे पहले अब क्या करेंगे, हम आपको एक कॉपी फोटो कॉपी करके भी दिखा रहे हैं कि जो पहले प्रॉब्लम्स आ रहे थे क्या अभी भी वही सेम प्रॉब्लम्स है या प्रॉब्लम में चेंजिंग हुआ या नहीं हुआ। हमने देखिए सबसे पहले इंसर्ट कर दिया है, प्रिंटर हमारा ओके कंडीशन में है इस समय। तो अब हम यहाँ पर फोटोकॉपी के लिए ब्लैक कार्टेज को हम ब्लैक कलर के जो स्विच है उस स्विच को हम प्रेस करने जा रहे हैं, क्योंकि हमारे जो प्रॉब्लम थे वो ब्लैक कार्टेज में ही प्रॉब्लम थे, इसलिए ब्लैक कार्टेज को ही हमने प्रेस किया स्विच को कि ब्लैक में क्या प्रॉपर इंक निकल रहा है या नहीं, या नहीं निकल रहा है तो क्या एरर अभी आ रहा है वो भी हमें देखना है। प्रिंट तो निकल रहा है लेकिन जो चाहिए वो उस तरह से डार्कनेस नहीं आ रहा है। तो इसके लिए हमें पहले एक बार क्या करना होगा, हेड को क्लीन करना होगा। हेड को कैसे क्लीन करना है, जैसे ही हमारा प्रिंटर एक कांस्टेंट ग्लो हो जाती है, देखिए कांस्टेंट ग्लो हो गई, तो जो कमांड कैंसिल स्विच जो देख रहे हैं इस स्विच को कम से कम पाँच से सात सेकंड के लिए आपको प्रेस करके रखना होगा। कंटिन्यू प्रेस करके रखना है पाँच से सात सेकंड के लिए, और इस कवर को ओपन कर देंगे और ब्लैक कार्टेज वाले पॉइंट को ओपन कर देते हैं और इस स्विच को हम प्रेस करने जा रहे हैं। देखिए पाँच से सात सेकंड बाद देखिएगा ये इनिशियलाइजेशन मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगा। देखिए एक इनिशियलाइजेशन मूवमेंट स्टार्ट हो गया है। जो भी अभी ब्लैक कार्टेज में इंक कम आ रहे हैं तो उस इंक को फ्लो को बढ़ाएगा और डस्टबिन में डस्ट में उसमें वेस्टेज बॉक्स में उसे इंक को फॉलो कर देगा जी। तो देखिए अब हमारा यहाँ पर काम होना शुरू हो गया है और ये कम से कम दो से तीन मिनट तक ये इनिशियलाइजेशन मूवमेंट होता रहेगा, इसलिए आपको वेट करना होगा। वेट करने के बाद जैसे ये कांस्टेंट ग्लो हो जाएगी तो फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पर ब्लैक का कमांड देंगे, ब्लैक कार्टेज से प्रिंट आउट लेकर आपको दिखाएंगे कि क्या प्रिंट आउट में प्रॉब्लम्स पहले के अपेक्षा सही हुआ या नहीं, आपको हम करके अभी दिखाते हैं। तो देखिए अब हमारा पावर एलईडी कांस्टेंट ग्लो हुआ या नहीं हम इसे देखते हैं। तो नहीं, अभी क्या कर रहा है, ब्लिंकिंग कर रहा है। ब्लिंकिंग के मतलब है कि अभी भी इनिशियलाइज हो रहा है, रेडी नहीं हुआ है। रेडी जब हो जाएगा तभी हम इसे चेक करेंगे। तो अभी हमारा प्रिंटर रेडी नहीं हुआ, देखिए इनिशियलाइज हो रहा है, मूवमेंट अभी कंटिन्यू है।
तो अब हम देखते हैं कि हमारा प्रिंटर रेडी हो चुका है, कांस्टेंट हो चुके हैं। देखिए आप यहाँ पर एलईडी देख रहे होंगे, तो इस एलईडी को देखिए अभी आपको पावर एलईडी जो है वो रेडी हो चुकी है, मतलब कांस्टेंट ग्लो हो चुकी है। और इस कवर को हम लगा देते हैं और दोबारा हम ब्लैक कार्ट्रिज से कमांड दे देते हैं, ब्लैक स्विच को प्रेस कर देते हैं। तो देखिए अब हम इससे कमांड देने जा रहे हैं। कमांड दे के भी अब मैं दिखा देने जा रहा हूँ कि जो पहले क्वालिटी क्या थी और अब में क्वालिटी क्या है, कितना इम्प्रूवमेंट हुआ भी है या नहीं हुआ है, जो आपके सामने है। आप देख कर भी बता सकते हैं कि प्रिंटिंग क्वालिटी अब क्या है, जो पहले आ रहा था और अब में अंतर है भी या नहीं। देखिए आप देख सकते हैं कि पहले आपको प्रिंटिंग क्वालिटी क्या थी और अब क्या है। तो देखिए ये जो हमारा पेपर देख रहे हैं, पहले जो पेपर है ये हमारा पुराना प्रिंटिंग है जो आप देख रहे हैं, और अब जो प्रेजेंट टाइम में आ रहे हैं जो ये हमारा क्वालिटी है, और इसमें ऐसा है कि इम्प्रूवमेंट और भी ज़्यादा हो जाएगा। जैसे जैसे इस पेज निकलते जाएंगे इम्प्रूवमेंट आपको चेंज होता चला जाएगा ना, बेटर क्वालिटी में आ जाएगी। क्योंकि अभी पैम का जितने भी इंक था हमने सारे क्लीन किया है, नोजल सारे ओपन किया है, तो अब इसमें धीरे धीरे टाइम लगेगा, कुछ टाइम आपको देना होगा। टाइम जैसे ही दीजिएगा आपका इम्प्रूवमेंट 110% हो जाएगा। 110% आपको प्रिंटर ओके कंडीशन में ब्लैक कार्ट्रिज से भी प्रिंट आउट देगा। जो आप देख रहे थे अभी क्वालिटी, वो क्वालिटी आपको बिल्कुल 100% आपको मिलेगा। ठीक है, थैंक यू, धन्यवाद।